नमस्कार दोस्तो तो आपका स्वागत है मेरी नए वीडियो में और आज हम इस वीडियो में अन्बॉक्स करेंगे हैरी पॉर्टर का बुक सेट तो यह डबा जो है यार यह प्रॉपर धंग से आया नहीं है तो यार मेरे कोई शिकायत है फिलिप कार्ट से थोड़ा डबा धं तो हम इसको अन्बॉक्स करेंगे इन ओजारों से रहसे तो मैं एक यह उजार यूज करता हूं पर दिखाता दों यह अप उनका स्टाइल है तो यार जैसे कि तुम देख सकते हो कि मतलब एकदम नौर्मल पैकेजिंग है जश्ट एक उपर से गत्ता चड़ा रख है ओ भाई खुल गया मेरको देखने से लग रहा है यार डबबा एकदम सही कंडिशन में है तो इसको रखते साइड और यह रा बिल इसको फैकते साइड होई तो अब हम अपने मेन बॉक्स को देखते हैं कितना सुन्दर है और आपको वीडियो में पता चल रहा है कि नहीं मे है जब हाथ में इसको पॉकट रहा हूँ तो बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है और यह साथ बुक्स सब मेरे पास है मेरे को यकीन नहीं हो रहा है यार मतलब और यहां पीछे हॉग्वर्ट्स का बना हुए किला काफी अच्छा डब्बा बनाया है भाई इसके लिए डाई जार रुपए खर्च भी दो करें हैं पर ऐसा पूरा लगता है कि मैंलब डाई जार रुपए वर्थिट हैं तो पन्नी भी हम उतारते हैं फिर मैं आपको एक देता हूं बुक्स हो क्या बूल रहा हूं मैं बुक्स तो यहां पन्नी हटा रहे हैं अब उतर जा आई यह पीछे वाला बहुत बड़ी अलग रहा हिस्सा है यार बहुत कूल लुक दे रहा है पूरे बॉक्स हैट को और जो इसका डब्बा है न यह सिर्फ बुक्स रखने के लिए ऐसे हिंदी बनाया गया काफी स्ट्रॉंग लग रहा है और मतलब काफी अच्छा लग रहा अच्छी क्वालिटी का लग रहा है और उपर जो यह हैरी पॉर्टर लिखा है ना भाई बहुत सही बनाया है तो यार जैसे कि तुम्हें पता ही होगा कि हरी पॉर्टर की कुछ चार सो पान सो मिलियन कॉपी सोड़ हो चुकी है तो यार यह रहा बॉक्स हैट अब एक एक करके मैं आपको बुक्स दिखाता हूं तो यार बुक्स जो है बहुत टाइट है मतलब ऐसे निकल नहीं रही थी तो मेरे को ऐसे उल्टा करना पड़ा पूरे बुक्स हैट को अब मेरे साब से बुक्स लिक निकल जानी चाहिए यार निकल जा तो हमारी यहां पहली बुक निकल चुकी है काफी मुश्कोलों के बाद तो यहां हमारी पहली बुक है जिसका नाम है Harry Potter and the Philosopher's Stone इसमें सामने जो यह फोटो बनी है Harry Potter, Hermione, Ron और Hagrid की तो काफी बढ़िया फोटो है आ रही है और पेजिस की कंडिशन वगेरा तो next book का हम देखते है next book का नाम है Harry Potter and the Chamber of Secrets तो यह बुक भी काफी अच्छी है इस बुक की भी कंडिशन एकदम बढ़िया है box set पूरा एकदम अच्छा लग रहा है क्योंकि मेरे को डर लग रहा था डॉबी है हमारा डॉबी के सीन्स जो थे हो मेरे को काफी अच्छे लगते हैं और डॉबी एक बहुत अच्छा करेक्टर था Harry Potter सीरीज का तो जो next book हमारे पास है उसका नाम है Harry Potter and the Prisoner of S.K.Ban इसकी movie यार मेरी लीश फेवरेट थी बाकी आप book पढ़के पता चलेगा कि book कैसी है Spine इसकी भी अच्छी है यार और condition book की सबकी अच्छे है क्योंकि ये अच्छे से एकदम pack ओकर pack ओकर तो नहीं है पर जो इसका box है वो काफी genuine है उसकी quality अगर है काफी अच्छे है तो I hope so कि book सारी अच्छी है और यहां पर next book Harry Potter and the Goblet of Fire ये मेरी favorite movie थी और मेरे को पूरा अकिन है कि ये book बहुत पढ़िया होने वाली है और जो बाहर इसका cover है यार वो तो बहुत ज़्यादा वासम लग रहा है और ये पीछे का ये भी बहुत कमाल है तो यार मैंने कई बार सुने है लोगों को कहते भी कि Goblet of Fire काफी अच्छी किताब है तो या मैं बहुत एक्सेंस रेडियूस को पढ़ने के लिए तो अगली book जो है ये वो भाई बहुत ज़्यादा भारी है नहीं है मजाक कर रहा हूँ बहुत ज़्यादा मोटी है सब में सब लादा मोटी यार कितनी मोटी है तुम देखो यार मतलब मैं तुल खाता हूँ तुम्हें जैसे माल लो कि मैं इसमें दो किताबे में एक किताब आई है अजै ने भाई सा बने वह है काफी डार्क बूक लग रहा है ये काफी negative feelings आ रही है negative in the sense मतलब काफी डराव नहीं गलत मतले जाना भाई I am also a porterhead इसकी भी spine काफी अच्छे जब कि कितनी मोटी किताब है यार तो काफी अच्छी से book बनाईए गई है Bloomsberry publication के दुआरा तो आप इसको थोड़ा हम side में रखते हैं और next book के लिए हम थोड़ी जगा बना देते हैं जो next book है हमारे पास उसका नाम है Harry Potter and the Half-Blood Prince तो ये किताब भी यार काफी अच्छी लग रही है condition वगेरा और इसकी movie भी काफी अच्छी लगी थी मेरे को जहाँ पर यार Dumbledore मर जाता है तो काफी दुखदाई सीन था वो और Snape ने Dumbledore को के उमारा वो जान कर तो और दुख होता है तो निकालते हम अपनी अगली किताब जिसका नाम है Harry Potter and the Deathly Hallows इस book के दो पार्ट बनेते इस में पीछे हैं Harry Potter और Hagrid बने वे हैं जब वो स्कूटर पर जा रहे होते हैं हवा में उड़ रहे होते हैं इस book की भी condition वैसे सही है पर थोड़ा सा थोड़ा सा मेरे को लगा कि ये बाकियों के मुकाबले कम है बाकि सब सही है यार बढ़िया एकदम book है पर आप एक बात देखो वो सब के pages इतने जाद है और pages की quality भी बहुत अच्छी है उसके बाद book भी जाद है heavy नहीं है और binding भी बहुत अच्छी है अब तो थोड़ा box का installation कर लेते हैं box भी एकदम बढ़िया लग रहा है यार एकदम कहीं से भी टूटा हुआ नहीं है यहां पर बॉक्स एकदम बढ़िया और box अच्छा है तो यहां पर books भी एकदम अच्छी है तो एकदम original set है यह ओ यार ही क्या होगया तो यहां पर यार पीछे यह बनावाय होगवर्ट्स का किला पहुत पढ़िया condition है यार तो काफी अच्छा book set है यह पूरा original book है सारी या I enjoyed unboxing this video यह सारी किताबे और this book set तो यार यही थी unboxing इस book set की I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई हो यह book set काफी अच्छा था और अगर आप खरिदना चाहते तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल लाएगा सारी books को की condition काफी अच्छी है सब एकदम बढ़िया condition में आई है और मैं इनको पढ़ने के लिए बहुत ज़दा excited हूँ यह book set खरिदना मेरे लिए बहुत बड़ी मतलब बहुत मुश्किल था मेरे लिए एक साथ धाय जार रुपे का set खरिदना पर अब मैंने जब यह खरिद लिया तो मेरे को काफी अच्छा फील हो रहा है थैंक यू फर वाचिंग इस वीडियो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मिलता हूं आपसे किसी और वीडियो में